Hello everyone, firstly I welcome you all to my channel Study with Bishu. तो I hope आप सब लोग का एग्जाम बहुत अच्छा गया होगा। और मैं यहाँ पे एक चीज क्लियर कर दूं, मेरे पास सारा क्वेश्चंस आ गया, सेट 1, सेट 2, 3, मतलब जितना भी सेट है 2-3 सेट्स मेरे पास आया, तो कॉमन सब में होता है, बस नंबरिंग का चेंजमेंट है, ठीक है। तो इस पार्टिकुलर Video Lecture में हम लोग का जो क्वेश्चन पेपर आया है उसका रिव्यू लेंगे और उसका साथ में सॉल्यूशन भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पहले ही आपको एक चीज क्लियर कर दूं, जितना भी मैंने पढ़ाया था उसी से टोटल क्वेश्चंस आया है, एक नंबर का भी क्वेश्चन सिलेबस से बाहर का नहीं आया है। आप लोग पढ़े हैं तो आप लोग को अच्छे से पता होगा, ऐसा नहीं है कि मैंने खूब सारे आर्टिस्ट के बारे में पढ़ाया था, जो मैंने पढ़ाया है उसी से क्वेश्चन आया है। ऐसा मतलब इसके पहले टर्म 1 में एक दो question out of the box आया था, लेकिन इस बार तो एकदम डिट्टो कॉपी मैंने जो पढ़ाया है वही सेम चीज आ गया, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हम लोग क्वेश्चंस को बारी बारी देखते हैं, और आप लोग का भी एग्जाम बीता है तो ज्यादा Video Lecture को लंबा नहीं करूंगा, और आप भी लोग जाइए अपना मस्ती वगैरह करिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग सॉल्यूशन अपना क्वेश्चन पेपर का देख लेते हैं। सो फर्स्टली हम लोग क्वेश्चन पेपर को देखने से पहले कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन है, इसको देख लेंगे थोड़ा सा। तो इसमें तो पहले ही मेंशन है टोटल क्वेश्चन पेपर में 6 क्वेश्चन होंगे, सारे क्वेश्चन को करना कंपलसरी होगा। साथ में आपका क्वेश्चन 1, 2, 3 एंड 4 2 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, इसके अंदर एक इंटरनल चॉइस होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर जो 5 है वो 3 मार्क्स का होगा, इसके भी अंदर एक इंटरनल चॉइस मिलेगा। और क्वेश्चन नंबर जो 6 है 4 मार्क्स का होगा, इसके अंदर कोई इंटरनल चॉइस नहीं, टोटल हो जाते हैं आपके 15 मार्क्स। तो ये था कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस। अब चलिए अब हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं इसका पहला क्वेश्चन हम लोगों से क्या कह रहा है। तो what do you know about Indian national flag, Indian national flag के बारे में आप क्या जानते हो, ठीक। तो पहले तो इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग एक्सेप्टेंस लिख देंगे कि इसको जो है 22 जुलाई 1947 को फाइनली एक्सेप्टेंस मिला था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी के द्वारा। इसके अंदर 3 कलर्स होते हैं, 3 कलर्स के बारे में थोड़ा सा हम लोग लिख देंगे। तो ये चीज हो गया इसके बारे में, ठीक, ये हो गया। उसके बाद how different was the present national flag from the one accepted by Gandhi ji in 1921। तो 1921 में गांधी जी ने एक फ्लैग एक्सेप्ट किया था जिसका अपर स्ट्रिप जो था वो व्हाइट कलर का था, उसके नीचे जो था वो ग्रीन कलर का था, और उसके नीचे रेड कलर का था, और उसके बीच में एक चरखा था, ठीक। तो ये मैंने उसका कंपोजिशन बताया। और अभी का फ्लैग में ऊपर देखो तो सैफरन है, बीच में जो है व्हाइट है, उसमें चरखा की जगह यहाँ पे अशोक चक्रा लगा हुआ है, और साथ में नीचे ग्रीन कलर है। तो ये इसका डिफरेंस हो गया। तो यही यहाँ पर पूछ रहा है कि डिफरेंस भी बताना है आपको, ठीक। On the basis of colour के बेसिस पे मैंने बता दिया, डिजाइन के भी बेसिस पे मैंने बता ही दिया, और सिंबल्स यानी कि चरखा और चक्रा में डिफरेंस है ये भी मैंने बता दिया। तो ये क्वेश्चन 1 नंबर एकदम इजी था, टू, टू नंबर आप लोग का यहाँ से कंफर्म हो गया होगा, एकदम पढ़ाया हुआ 100% क्वेश्चन आया है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देख लेते हैं।
सो नेक्स्ट अब हम लोग का क्वेश्चन नंबर है question number 2, write about any famous painting of Raja Ravi Varma, highlighting the subject matter of his painting and his art style. तो देखो पहले तो उनका फेमस पेंटिंग की बात की जाए तो Rama vanquishing the pride of ocean. पहले तो आप लोग टाइटल ऊपर लिख देना जैसे मैं पढ़ाया था, उसके नीचे आप लोग लिखे होंगे आर्टिस्ट का नाम राजा रवि वर्मा, उसके बाद उसका नीचे लिखे होंगे आप लोग उसका मतलब मीडियम क्या है, तो medium oil colour on paper, तो ये चीज आप लोग लिख दिए होंगे। उसके बाद आप बात कर रहा है सब्जेक्ट मैटर की, ठीक है। तो सब्जेक्ट मैटर में क्या दिखाया गया था, तो ये जो पेंटिंग है रामायण के एक एपिसोड पे बेस्ड पेंटिंग था, जिसमें कि राम जी जो है लंका जाना चाहते हैं, लेकिन हेवी जो समुद्र का पानी है उनको रोकता है। तो राम जी जो है प्रे करते हैं लॉर्ड वरुणा यानी कि ओशियन के वाटर, वाटर, ओशियन वाटर के गॉड से कि आप हमको कोई रास्ता सजेस्ट करिए, और ये नहीं सजेस्ट करते हैं तो वो गुस्सा में आके वो उठाते हैं और सोचते हैं कि हम फायर करके पूरा पानी सुखा देंगे। तो वरुणा जी आते हैं, उनको शांत करते हैं, तब उनको सॉल्यूशन बताते हैं। तो ये बात हो गई सब्जेक्ट मैटर। अब इसमें क्या दिखाया इन आर्ट इज आर्ट स्टाइल, तो इसमें राम जी जो हैं व्हाइट धोती पहने हुए हैं, पीछे स्काई में जो है थंडर हो रहा है जो उनको एंगर को जस्टिफाई कर रहा है, वरुणा जी जो है क्या पहने हुए, ये सारा चीज। तो बेसिकली ये सारा चीज आप लोग लिख देंगे। तो ये भी मेरे पढ़ाए हुए सिलेबस से आया है, ठीक है। तो ये बात हो गई क्वेश्चन नंबर 2। टोटल हम लोग के 4 मार्क्स बन गए यहाँ से। उसके बाद हम लोग का है question number 3। So next question number 3, a famous painter who is considered as the father of Indian Renaissance and Society of Oriental Art. इस ही से आपको समझ में आ गया होगा यहां पर बात हो रही है अवनींद्रनाथ टैगोर जी की, ठीक है। उसके बाद who introduced a new art style by combining the Indian Mughal Rajasthani style of notion along with the Japanese wash technique. इतना तो पढ़ने के बाद डेफिनेटली ये दोनों लाइन मेरे नोट से उठ के आया हुआ है, एकदम same to copy ditto copy. तो ये अवनींद्रनाथ टैगोर है, ठीक है। अब ये तो हो गई पहचानने के बाद। अब चलो क्वेश्चन क्या कर रहा है, his style later became known as the Bengal school. ये एकदम इजी, यहां से तो एटलीस्ट आप लोग समझ जाएंगे। ई बी हैवल और अभिनिंद्रनाथ टैगोर जो थे वही दोनों जो थे, यही मतलब यही बेसिकली थे ही लोग, अवनींद्रनाथ टैगोर ही और ई बी हैवल ही बंगाल स्कूल का बात मतलब कर रहे थे। और फादर ऑफ इंडियन रिनाइसेंस, तो इससे तो आप लोग को श्योर हो ही जाना चाहिए कि अवनींद्रनाथ टैगोर जी की यहाँ पर बात हो रही है। उसके बाद चलिए अब क्वेश्चन मेन क्या पूछ रहा है, आइडेंटिफाई द आर्टिस्ट। तो आर्टिस्ट मैंने आप आइडेंटिफाई कर दिया, एंड डिस्क्राइब हिज नेम, नाम भी मैंने बता दिया अवनींद्रनाथ टैगोर, और main medium and name of the major art work, ठीक। तो इनके आर्ट वर्क का नाम था जर्नी ईद, बहुत इमोशनल हार्ट टचिंग कैमल का एक स्टोरी इसमें दिखाया गया है। अब इसकी बात की जाए तो सेम इसमें भी इनके आर्ट वर्क के बारे में जब आप लिखोगे तो टाइटल लिखोगे, उसका आर्टिस्ट का नाम लिख दोगे, उसके बाद आप लोग पीरियड थोड़ा सा लिख देना, उसके बाद टेक्निक लिख देना टेम्परा एंड वाश, मीडियम लिख देना वाटर कलर ऑन पेपर, और उसके बाद इसका डिस्क्रिप्शन लिख देना आप लोग। तो इतना से ये भी आपका मतलब यहाँ पे टोटल 6 मार्क्स आप लोग का कंफर्म होता है। अब चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, यानी कि क्वेश्चन नंबर 4।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4, name the painter who painted Meghdoot series. एकदम इजी क्वेश्चन, राम गोपाल विजयवर्गीय, एकदम इजी क्वेश्चन। मेघदूत पेंटिंग जो ये हम मैंने बताया था पहला बात तो मेघदूत पेंटिंग जो था मैंने डिस्क्रिप्शन में बताया था, ये मेघदूत पेंटिंग का एक सीरीज था, उसमें से ये पेंटिंग को उठाया गया था और उसको बनाए थे राम गोपाल विजयवर्गीय जी ने, ठीक। अब क्वेश्चन में बोल रहा है tell the medium of this painting, medium या फिर कह लो टेक्निक, तो टेक्निक था टेम्परा एंड वाश, और मीडियम की बात की जाए तो वाटर कलर और पेपर, ठीक, of this artist included in your syllabus. तो ये चीज हो गया। Write briefly about his art work, यहाँ पे उसका अप्रिसिएशन लिख दो कि हाँ इसमें जो है यक्षा जो है उसको एग्जाइल पे भेज दिया गया है, वो अपने बीवी से मिलने के लिए तड़प रहा है, तो वहां से जो क्लाउड जाते हैं उसको मैसेंजर बनाता है, उनसे रिक्वेस्ट करता है कि वो अपना मैसेज ले जाके उनका उन तक पहुंचा दे। तो अब यहाँ पर ये चीज हो गया। और इस क्वेश्चन नंबर 4 में जो है ना एक और करके भी क्वेश्चन है, तो चलिए और वाले क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। सो क्वेश्चन है name any two sculpture from your course of study which show daily life of labour class. तो इसमें तीन भी मेरे हिसाब से लिख सकते हैं। पहला तो ट्रिम्फ ऑफ लेबर हुई जगह एज नेम ही सजेस्ट करता है, उसके बाद संथल फैमिली और क्राइज अनहियर्ड भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये एक हो गया। उसके बाद write about the subject matter and material used for making this sculpture, ठीक है। तो ट्रिम्फ ऑफ लेबर में सीमेंट का यूज हुआ था और कंक्रीट का यूज हुआ था बनाने, सॉरी संथलाल फैमिली में ये होगा हुआ था, और ब्रोंज और उसका यूज हुआ था सीमेंट का आ, उसको उस स्कल्पचर को ट्रिम्फ ऑफ लेबर को बनाने में। तो बेसिकली ये आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हम लोग का 4 भी होता है, यानी कि टोटल 8 मार्क्स का हम लोग का क्वेश्चन यहाँ पे डन होता है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट आखिरी क्वेश्चन 5 और 6 देख लेते हैं अपना। सो नेक्स्ट हम लोग का आता है क्वेश्चन नंबर 5। तो ये जो है केस बेस्ड क्वेश्चन है, थोड़ा सा लेवल ऑफ है, यानी कुछ ऑफ ही नहीं है, बस लिख दिया गया है। इसमें ऑप्शनल है आपका 3 मार्क्स का क्वेश्चन है, एक कोई बनाना है, ठीक है। तो दोनों हम लोग देख लेते हैं। तो write about the prominent artist active during the national freedom movement. तो बहुत सारे थे, जैसे अवनींद्रनाथ टैगोर, अमृता शेरगिल और सारे बहुत सारे, राजा रवि वर्मा का भी बहुत कंट्रीब्यूशन था, तो बहुत सारे लोग थे, ठीक है। तो ये नंदलाल बोस थे, ये सब चीज हो गए। उसके बाद नेक्स्ट इसमें क्या बोल रहा है, how did this artist contribute to the freedom movement. तो सेम मैंने जो contribution of national freedom movement बनाया बताया है आपको, सेम उसमें आप लोग लिख दोगे, सेम यही चीज आप लोग यहाँ पे लाके छाप दोगे, ठीक है। उसके बाद क्या करा है, write about any one such art work which played an important role in struggle freedom. तो देखो इसमें कोई ऐसा एक आर्ट वर्क बताना है जो मतलब इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। तो भारत माता जो था अवनींद्रनाथ टैगोर के द्वारा बनाया था, और उसी का दूसरा जो वर्जन है अमृता शेरगिल के द्वारा बनाया गया था। तो ये सब चीज बहुत ज्यादा मतलब इन्फ्लुएंस किया था, बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट किया था। तो ये चीज हो जाता है आप लोग का। उसके बाद ये तो क्वेश्चन अब हम लोग का हो गया। अब नेक्स्ट हम लोग का इसी में और करके क्वेश्चन है, चलिए उसको हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है 5 का ही और वाला, write about the title, composition and content of the print maker Anupam Sood prints included in your on your course. Brief discussion about the medium and technique used by her print making. तो पहला बात, उन्होंने जो प्रिंट बनाया था वो जो था उसका नाम था यहाँ पर ऑफ वॉल्स, ठीक है, ऑफ वॉल्स, ठीक। ये जो था ट्वेंटी सेंचुरी में बना था। पीरियड की बात हो गई, आर्टिस्ट यहाँ पर लिख देना आप लोग अनुपम सूद। उसके बाद यहाँ पर आप लोग टेक्निक लिख देना इचिंग एंड एक्वाटिंट, ठीक है, ये आप लोग लिख दोगे। उसके बाद टेक्निक के बाद आप लोग लिख दोगे इसका मीडियम, मीडियम लिख देना पेपर, ठीक है। उसके बाद कर्टिसी, कर्टिसी इसका लिख देना National Gallery of Modern Art New Delhi। इतना हो गया, इसमें मीडियम वगैरह टेक्निक वगैरह सब कवर हो गया। अब यहाँ पर बात कर रहा है कंपोजिशन के बारे में, तो इसमें जो भी चीज दिखाया गया है वो चीज लिख देना। जैसे कि इसमें एक लेडी सैड पोजीशन में बैठी है, उसका फेस जो है हॉलो आउट है, उसके जगह पे डार्क स्पेस दिया हुआ है। और इससे रिलेटेड सेम मैंने लाइव क्लास में यही इसी ऑफ वॉल से रिलेटेड एक क्वेश्चन कराया था, तो जो लाइव देखे होंगे उनको ये डेफिनेटली फायदा हुआ होगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये फाइव नंबर क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं और आखिरी क्वेश्चन। सो नेक्स्ट और आखिरी क्वेश्चन हम लोग का फोर मार्क्स का, discuss the painting Haldi Grinders included your course of study on the basis following points. कुछ पॉइंट्स दिया है इसके बेसिस पे, तो ठीक। तो पहला, name the painter of this painting. Haldi Grinders को किसने बनाया था? तो एकदम फेमस आर्टिस्ट है अमृता शेरगिल, ठीक है। Medium and content of the art work, तो इसका मीडियम का बात किया जाए तो ऑयल ऑन कैनवास, और कंटेंट की बात की जाए तो इसमें बेसिकली हम लोग डिस्क्रिप्शन, और इसके में एक और चीज पूछ रहा है the expression expressed by the painter of this painting. तो ये जो है अमृता शेरगिल जो है ना वोमेन के एम्पावरमेंट को दिखा रही है, ठीक है। बेसिकली ये जो है ना ये मतलब रूरल लाइफ जो होता है ना उसके रिलेटेड काफी ज्यादा पेंटिंग बेस्ड है, ठीक है। तो ये सारा चीज आप लोग लिख सकते हैं। उसके बाद इसी में क्वेश्चन फोर है, इसी का part, artistic composition of the painting by art artist art style. तो इसमें वही बताना है, जैसे इसमें कलर सेट का यूज हुआ था, कैसे कलर्स का यूज हुआ है, कैसे जो है दिखाया गया। जैसे कि आ, उसमें देखना फेस जो है ना मतलब कि हॉलो टाइप से बना है, मतलब एक्सप्रेशन ही नहीं है उसके फेस में। तो ये एक हो गया आर्टिस्टिक एक, एक, एक प्रॉपर्टी हो गया। तो ये सारा चीज बेसिकली लिखना है। तो ये भी हम लोग का मतलब टोटल क्वेश्चन तो पहला बात मेरे नोट्स मेरे वीडियो लेक्चर से आया था। एनसीईआरटी भी जो नहीं पढ़ा होगा ना इतना फेयर इनफ होगा, तो ठीक है। तो चलिए बेस्ट ऑफ लक आपके फ्यूचर के लिए। अब आप लोग जो भी ब्रांच लीजिए जो भी लीजिए उसमें अच्छे से मन लगा के पढ़िए। तो चलिए thank you so much and bye bye, best of luck for your future and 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 अपने जूनियर लोग को जरूर सजेस्ट करिएगा मेरे इस चैनल के बारे में, ठीक है। तो बाय बाय।